बटर चिकन, कोर्मा, मटन कबाब, ये सुनकर आपके मुँँ में पानी आ गया होगा, लेकिन अब मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स बताने जा रहा हूँ, जिने सुनकर आप नोनवज खाने से पहले सौ बार सोचींगे. जब भी आप मीट खाते हैं, तो उसमें मौजू सेचुरेटिड फैट, आपका बलड कॉलेस्ट्रॉल बढ़ा कर आपको हार्ट अटेक की तरफ ले जा सकता है. प्रोसेस्ट मीट से आपकी इंटस्टाइन यानि आतों पर भी बुरा आसर पड़ता है, जो बाद में आतों के कैंसर का कारण बन सकता है. एक सर्वे में पाया गया है कि वेजटेरियन खाने के मुकाबले एक दिन में एक बार भी रेड मीट खाने वालों के अंदर बिमारी होने की संभावना 48% तक बढ़ जाती है, जिसमें डायबिटीज, कैंसर, हार्ट अटेक जैसी गंबीर बिमारियां शामिल हैं. वेजटेरियन डायट के मुकाबले नॉन वेजट डायट लेने से आपका वेट और पेट दोनों ही आउट ओफ कंट्रोल हो सकते हैं. लोग मीट को खाने के लिए हमेशा ही नए-नए advantages गिनाते हैं, जैसे कि ये प्रोटीन का अच्छा source है, और इसे खाने से ताकत मिलती है, लेकिन वेजटेरियन खाने में ऐसे बहुत सारे products हैं, जो प्रोटीन और energy से भरपूर हैं, और रही बार टेस्ट की, तो मीट का अपन कोई टेस्ट नहीं होता, वह बिल्कुल फिका होता है, और असल में जो आप खाते हैं, वो महद मसालो का ही टेस्ट होता है, तो अगली बार किसी जानवार की जान सरफ अपने खाने के लिए लेने से पहले, ये जरूर सोचें कि इससे सिर्फ उसकी जान नहीं जा रही है, ब